ये आकाशवाणी रायपुर है। प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ मैं दीप्ति चंद्रा। और अब पेश है आज के मुख्य समाचार। विधानसभा का शीतकालीन सत्र निर्धारित समय से दो दिन पहले ही आज संपन्न हुआ। भाजपा ने इस पर जताई नाराजगी। भारतीय जनता पार्टी ने प्रदेश में आरक्षण को जल्द लागू करने की मांग को लेकर रायपुर में किया धरना प्रदर्शन। बीजापुर जिले से अगवा किए गए दो अन्य लोगों को भी आज माओवादियों ने रिहा कर दिया है। और मौसम में बदलाव की वजह से प्रदेश के अनेक जिलों में आज छाया रहा घना कोहरा। करीब आधा दर्जन जिलों में शीतलहर के कारण स्कूलों में छुट्टी रखने का जिला प्रशासन ने जारी किया आदेश। अब समाचार विस्तार से। विधानसभा का शीतकालीन सत्र दो दिन पहले आज ही संपन्न हो गया। छह जनवरी तक चलने वाले इस सत्र को विधानसभा अध्यक्ष डॉक्टर चरणदास महंत ने आज ही अनिश्चितकाल के लिए स्थगित कर दिया। इससे पहले सदन में आज प्रश्नकाल के दौरान भाजपा के पूर्व नेता प्रतिपक्ष धरमलाल कौशिक ने प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना में चावल वितरण का मामला उठाया। विपक्षी सदस्यों ने आरोप लगाया कि इसमें हजारों करोड़ रूपये का घोटाला हुआ है। जवाब में खाद्य मंत्री अमरजीत भगत ने इस आरोप को सिरे से खारिज कर दिया। इसके बाद भाजपा सदस्यों ने इस मुद्दे को लेकर जोरदार हंगामा किया। विपक्षी सदस्य गर्भगृह में पहुंचकर नारेबाजी करने लगे। इसके बाद विधानसभा अध्यक्ष ने गर्भगृह में पहुंचने वाले सदस्यों को निलंबित की घोषणा की और सदन की कार्यवाही दस मिनट के लिए स्थगित कर दी। इसके बाद जब सदन की कार्यवाही फिर शुरू हुई तो भाजपा सदस्य सदन में पहुंच गए। इस पर विधानसभा अध्यक्ष ने कहा कि उन्होंने अभी निलंबन समाप्त नहीं किया है। इसके बाद सदन की कार्यवाही करीब एक घंटे के लिए स्थगित कर दी गई। सदन की कार्यवाही फिर से शुरू होने पर एक बार फिर भाजपा विधायक सदन में पहुंचे और गर्भगृह में पहुंचकर नारेबाजी शुरू कर दी। विपक्षी सदस्यों ने आसंदी की ओर कुछ पर्चे फेंके और फिर वे सदन से बाहर चले गए। इसके कुछ देर बाद विधानसभा अध्यक्ष ने शीतकालीन सत्र को अनिश्चितकाल के लिए स्थगित करने की घोषणा की। विधानसभा अध्यक्ष की इस कार्यवाही पर नेता प्रतिपक्ष नारायण चंदेल ने उन्हें पत्र लिखा है। इसमें कहा गया है कि विपक्ष को सदन में निलंबित स्थिति में रखकर ही विधानसभा सत्र को आज निर्धारित समय से पहले ही समाप्त कर दिया गया है। पत्र में कहा गया है कि इससे विपक्ष अपने आप को अपमानित महसूस कर रहा है। नेता प्रतिपक्ष ने कहा है कि इसके बाद विधानसभा के किसी भी आयोजन में भाजपा सदस्यों की भागीदारी की अपेक्षा न की जाए। इससे पहले आज सदन में विपक्ष ने वर्क ऑर्डर के बाद काम निरस्त करने के मामले में नगरीय प्रशासन मंत्री डॉक्टर शिवकुमार डहरिया को घेरा।
इस मामले में विधानसभा स्पीकर ने आश्वासन दिया कि इस मामले की जांच कराई जाएगी। वहीं सदन में पूर्व विधानसभा अध्यक्ष धरमलाल कौशिक ने स्वास्थ्य मंत्री टीएस सिंहदेव से स्वास्थ्य विभाग की लापरवाही के कारण अंबिकापुर की अस्पताल में हुई नवजात शिशुओं की मृत्यु का मामला उठाया। इस पर स्वास्थ्य मंत्री ने बताया कि जिम्मेदार लोगों पर कार्रवाई की गई है। इस बीच आज विधानसभा में मुख्यमंत्री भूपेश बघेल की ओर से सभी विधायकों को मिलेट्स यानी मोटे अनाज से बने व्यंजनों का भोजन कराया गया। इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने कहा कि साल 2023 मिलेट वर्ष के रूप में घोषित किया गया है। मुख्यमंत्री ने कहा कि छत्तीसगढ़ एकमात्र राज्य है जो समर्थन मूल्य पर कोदो, कुटकी, रागी की खरीदी कर रहा है। इस दौरान मुख्यमंत्री ने मंत्रालय में मिलेट्स कैफे खोलने की बात कही। साथ ही उन्होंने कहा कि संभागीय सी मार्ट केन्द्रों में भी मिलेट्स कैफे शुरू किए जाएंगे। उन्होंने सभी लोगों से मिलेट्स का ज्यादा से ज्यादा उपयोग करने की अपील की, क्योंकि इसमें पौष्टिक तत्व काफी मात्रा में होते हैं। कांग्रेस विधायक संतराम नेताम छत्तीसगढ़ विधानसभा के नए उपाध्यक्ष चुने गए हैं। आज विधानसभा में निर्विरोध रूप से उन्हें चुन लिया गया है। भाजपा सदस्यों ने भी संतराम नेताम को अपना समर्थन दिया। इससे पहले श्री नेताम ने आज विधानसभा सचिव के समक्ष अपना नामांकन पत्र दाखिल किया। इस अवसर पर मुख्यमंत्री भूपेश बघेल, संसदीय कार्य मंत्री रविन्द्र चौबे सहित अन्य मंत्री उपस्थित थे। संतराम नेताम केशकाल से विधायक हैं। गौरतलब है कि भानुप्रतापपुर के पूर्व विधायक मनोज मंडावी के निधन के बाद विधानसभा उपाध्यक्ष का पद रिक्त था। भारतीय जनता पार्टी ने प्रदेश में आरक्षण को जल्द लागू करने की मांग को लेकर राजधानी रायपुर में आज धरना प्रदर्शन किया। भाजपा ने राजधानी के घड़ी चौक के पास स्थित बाबा भीमराव अंबेडकर की प्रतिमा के पास यह धरना दिया। इसके बाद भाजपा के वरिष्ठ नेताओं और कार्यकर्ताओं ने मुख्यमंत्री निवास का घेराव करने की भी कोशिश की। उन्हें पुलिस ने बीच में ही रोक दिया। इस प्रदर्शन में भाजपा प्रदेश अध्यक्ष अरुण साव, नेता प्रतिपक्ष नारायण चंदेल, पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंह, धरमलाल कौशिक, बृजमोहन अग्रवाल, अजय चंद्राकर और प्रेम प्रकाश पांडेय सहित पार्टी के अनेक वरिष्ठ नेता शामिल हुए। भाजपा नेताओं की मांग थी कि राज्य सरकार को क्वांटिफाइबल डाटा आयोग की रिपोर्ट जल्द प्रस्तुत करने के साथ ही राज्यपाल द्वारा मांगे गए दस बिंदुओं का जवाब भी जल्द से जल्द देना चाहिए, ताकि प्रदेश में आरक्षण को लेकर बनी असमंजस की स्थिति समाप्त हो सके। इस बीच आज सर्व आदिवासी समाज के एक प्रतिनिधिमंडल ने राजभवन में राज्यपाल से मिलकर उन्हें ज्ञापन सौंपा और वर्तमान आरक्षण संशोधन विधेयक पर अपने विचार व्यक्त किए। इस मौके पर राज्यपाल अनुसुईया उइके ने इस प्रतिनिधिमंडल को भरोसा दिलाया कि वे आदिवासियों के हितों के संरक्षण के लिए हरसंभव प्रयास करेंगी तथा आदिवासियों की समस्याओं के निराकरण के लिए स्वयं जिलों का दौरा करेंगी। प्रादेशिक समाचार आप आकाशवाणी रायपुर से सुन रहे हैं।
खबरों से है आपका वास्ता और खबरों की विश्वसनीयता से है हमारा वास्ता। आकाशवाणी समाचार रायपुर के प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ ही हमारे समसामयिक कार्यक्रम आप रेडियो के अलावा अपने मोबाइल पर भी सुन सकते हैं। आकाशवाणी समाचार फेसबुक, ट्विटर और यूट्यूब पर भी उपलब्ध है। हमारा Facebook page Chhattisgarh news on AIR, Twitter handle CG AIR news और हमारा यूट्यूब चैनल है Chhattisgarh AIR news. तो अब रेडियो के साथ ही आपके मोबाइल के जरिए भी हम पहुंच रहे हैं आप तक। छत्तीसगढ़ की हर खबर के लिए सुनते रहिए आकाशवाणी समाचार।
और अब आगे बढ़ते हैं बाकी के समाचारों की ओर। केंद्र सरकार ने केंद्रीय सूचना तंत्र को बेहतर बनाने के लिए आज broadcasting infrastructure and network development scheme BIND को मंजूरी दे दी है। इस पर वर्ष 2025-26 तक दो हजार पांच सौ उनतालीस करोड़ रूपए खर्च किए जाएंगे। केंद्रीय सूचना और प्रसारण मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने नई दिल्ली में पत्रकारों को बताया कि इस योजना के जरिए प्रसार भारती को प्रसारण के बुनियादी ढांचे और समाचारों की विषय वस्तु को बेहतर बनाने के लिए वित्तीय मदद दी जाएगी। उन्होंने कहा कि इससे वामपंथी उग्रवाद वाले और सामरिक रूप से महत्वपूर्ण क्षेत्रों में समाचारों की प्रभावी पहुंच संभव हो सकेगी। केंद्रीय मंत्री ने कहा कि इस योजना से दर्शकों और श्रोताओं को गुणवत्तायुक्त सूचना और समाचार मिल सकेंगे। उन्होंने कहा कि सरकार आकाशवाणी और दूरदर्शन को आधुनिक और सशक्त बनाने के लिए प्रतिबद्ध है। श्री ठाकुर ने कहा कि नई योजना के तहत दूरदर्शन और आकाशवाणी के स्टूडियो और ब्रॉडकास्ट उपकरणों का आधुनिकीकरण और डिजिटलीकरण किया जाएगा। नए ओबी वैन खरीदे जाएंगे। उन्होंने कहा कि आकाशवाणी की एफएम सेवाओं का विस्तार किया जाएगा और देश की 80 प्रतिशत आबादी तक इसकी पहुंच बनाई जाएगी। श्री ठाकुर ने कहा कि देश के दूरस्थ जनजातीय, वामपंथी उग्रवाद प्रभावित और सीमावर्ती क्षेत्रों तथा आकांक्षी जिलों में दूरदर्शन के आठ लाख डीटीएच सेट टॉप बॉक्स वितरित किए जाएंगे। बीजापुर जिले से अगवा किए गए दो अन्य लोगों को भी आज माओवादियों ने रिहा कर दिया है। गौरतलब है कि बीते 24 दिसंबर को माओवादियों ने कोंडागांव के दो ग्रामीणों और लोहांडीगुड़ा के दो ग्रामीणों सहित चार लोगों को अगवा कर लिया था। माओवादियों ने इसमें से दो लोगों को कल रिहा कर दिया था। इस बीच सुकमा जिले में आज तीन इनामी माओवादियों ने आत्मसमर्पण किया है। मिली जानकारी के अनुसार इन माओवादियों ने पुलिस अधीक्षक सुनील शर्मा, अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक किरण चौहान और ओम चंदेल तथा कोबरा 208 बटालियन के अधिकारियों के समक्ष आत्मसमर्पण किया। आत्मसमर्पण दो माओवादियों पर पांच लाख रूपए और एक पर तीन लाख रूपए का इनाम घोषित था।
और अब पेश है मौसम का हाल। मौसम में अचानक हुए परिवर्तन से प्रदेश के तापमान में गिरावट आई है। आज सुबह से ही राजधानी रायपुर सहित प्रदेश के अनेक जिलों में घना कोहरा छाया रहा। वहीं कुछ स्थानों पर हल्की बारिश होने के भी समाचार मिले हैं। राजधानी रायपुर सहित दुर्ग, राजनांदगांव, पेंड्रा, बिलासपुर, अंबिकापुर सहित अन्य जिलों में दिन भर बादल छाए रहे और हल्की बारिश भी हुई। मौसम में आए इस बदलाव की वजह से प्रदेश के कई इलाकों में कड़ाके की ठंड पड़ रही है। मौसम विभाग के अनुसार प्रदेश में दक्षिण पूर्व से पर्याप्त मात्रा में नमी आ रही है। इसके कारण प्रदेश के अधिकांश हिस्सों में विरल से मध्यम घना कोहरा छाया हुआ है। इसके साथ ही बादल भी छाए हुए हैं। मौसम विभाग ने कल दोपहर तक मौसम के ऐसे ही बने रहने की संभावना जताई है। मौसम विभाग के अनुसार प्रदेश के तापमान में और गिरावट हो सकती है। इस बीच घना कोहरा और शीतलहर की स्थिति बनने के कारण सरगुजा, बलरामपुर, रामानुजगंज, सूरजपुर, गौरेला पेंड्रा मरवाही, कोबरा, कोरबा और कोरिया जिलों में स्कूलों में सात जनवरी तक छुट्टी का आदेश जारी किया है। जिलों के कलेक्टर ने आदेश दिया है कि मौसम सामान्य होने तक स्कूल बंद रहेंगे और अर्धवार्षिक परीक्षाओं की तारीख भी आगे बढ़ाई जाएगी। और अब कुछ खबरें संक्षेप में। रायपुर के साइंस कॉलेज के पास अवैध चौपाटी निर्माण को लेकर भारतीय जनता पार्टी ने आज से अनिश्चितकालीन धरना शुरू किया है। छत्तीसगढ़ राज्य ओपन स्कूल में मार्च अप्रैल में होने वाली परीक्षा के लिए सामान्य शुल्क के साथ प्रवेश की अंतिम तिथि 10 जनवरी और विलंब शुल्क के साथ 15 जनवरी तक निर्धारित की गई है। और रायपुर स्थित पुराना पुलिस मुख्यालय परिसर में कल पांच जनवरी को प्लेसमेंट कैंप आयोजित किया जाएगा। यह भर्ती शिविर सुबह ग्यारह बजे से शुरू होगा। इसके तहत एक सौ पैंसठ पदों पर भर्ती की जाएगी। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। विधानसभा का शीतकालीन सत्र निर्धारित समय से दो दिन पहले ही आज संपन्न हुआ। भाजपा ने इस पर जताई नाराजगी। भारतीय जनता पार्टी ने प्रदेश में आरक्षण को जल्द लागू करने की मांग को लेकर रायपुर में किया धरना प्रदर्शन। बीजापुर जिले से अगवा किए गए दो अन्य लोगों को भी आज माओवादी ने किया रिहा। और मौसम में बदलाव की वजह से प्रदेश के अनेक जिलों में आज छाया रहा घना कोहरा। करीब आधा दर्जन जिलों में शीतलहर के कारण स्कूलों में छुट्टी रखने का जिला प्रशासन ने जारी किया आदेश। इसी के साथ प्रादेशिक समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।